वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। तो इस वीडियो के अंदर बात करने वाले कि क्या हमें GREATEST ROYAL RUMBLE एक बार फिर से रिटर्न करते हुए दिखाई दे सकता है। तो इसको लेकर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग स्पेकुलेशन है, तो इस थिंग के ऊपर डिटेल में डिस्कस करेंगे। एंड ऑल्सो BRAY WYATT के लिए हमें Survivor Series के अंदर काफ़ी बड़े प्लान्स देखने को मिल सकते हैं, तो इस थिंग के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। एंड ऑल्सो बात करने वाले हैं जो कि हमें मल्टीपल रिटर्न्स देखने को मिलने वाले हैं आने वाले समय में मंडे नाइट रॉ के अंदर, तो इसको लेकर भी क्या कुछ अपडेट है एंड और भी अच्छी खासी अपडेट होने वाली है इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। ओके, तो चलते हैं फिर टॉपिक पे आते हैं। टॉपिक की शुरुआत करते हैं the Scottish psychopath Drew McIntyre की तरफ से। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि ड्रू मैकिंटायर को लेकर अपडेट हमें यहाँ पर यह देखने को मिल रही है कि ड्रू मैकिंटायर जो कि वरुण धवन से मिलते हुए दिखाई दिया, जैसा कि आप यहाँ पर ये फोटो देख सकते हो, और वरुण धवन को जो कि एक चैंपियनशिप भी गिफ्ट करते हुए दिखाई देते हैं। तो ये कुछ हमें यहाँ पर वरुण धवन और ड्रू मैकिंटायर की तरफ से देखने को मिलता है, जहां पर ड्रू मैकिंटायर गिफ्ट देते हैं चैंपियनशिप जो कि वरुण धवन को। एंड ऑल्सो ड्रू मैकिंटायर की तरफ से हमें जो कि WWE इंडिया की तरफ से आस्क ड्रू मैकिंटायर चल रहा है Twitter पे, यानी कि तुम ड्रू मैकिंटायर से ट्वीट करके कुछ भी पूछ सकते हो। तो वहां पर हमें बहुत सारे ऐसे ट्वीट्स देखने को मिलते हैं जिनका जवाब देते हुए दिखाई देते हैं ड्रू मैकिंटायर, और उनसे एक फैन पूछते हुए दिखाई देता है कि ड्रू मैकिंटायर का फेवरेट क्रिकेटर कौन है। तो ऐसे में यहाँ पर हमें उस फैन का रिप्लाई करते हुए ट्वीट करते हुए दिखाई देते हैं ड्रू मैकिंटायर, जहां पर इनका ये कहना था कि इन्होंने जो कि बचपन से ही क्रिकेट को देखा है और इनके जो फेवरेट प्लेयर है वो है विराट कोहली। तो ये कुछ हमें यहाँ पर ड्रू मैकिंटायर की तरफ से देखने को मिलता है, यानी कि इंडिया के अंदर कौन फेवरेट प्लेयर है उसको भी यहाँ पर बताते हुए दिखाई देते हैं ड्रू मैकिंटायर। तो ये कुछ हमें यहाँ पर ड्रू मैकिंटायर को लेकर देखने को मिल रहा है और इतना कुछ देखने को मिल ही रहा है। तो होप करता हूँ कि आने वाले समय में हमें एक मीट एंड ग्रीट भी देखने को मिल जाए तो काफ़ी बढ़िया रहेगा, कम से कम मुझे जाने का और बात करने का मौका भी मिल जाएगा। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि थियरी को लेकर। तो थियरी अपने money in the bank cash in करने के बाद, अनसक्सेसफुल होने के बाद, इतना सब कुछ लुट जाने के बाद एक ट्वीट देखने को मिलता है थियरी की तरफ से फाइनली, जहां पर हमें थियरी ट्वीट करते हुए दिखाई देते हैं कि I will never stop and that's all day, hashtag that's all day, hashtag eight town down. तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर ट्वीट करते हुए दिखाई देते हैं, यानी कि जो थियरी है वो रुकने वाले नहीं है, वो और भी ट्राई करते हुए दिखाई देने वाले हैं। तो ये उनका स्टॉप नहीं है, वो और भी हमें आगे चल के करते हुए दिखाई देंगे। तो ये कुछ हमें यहाँ पर थियरी की तरफ से देखने को मिलता है, यानी कि थियरी के लिए ये छोटी मोटी बातें हमें देखने को मिलती है। वैसे बात तो बहुत बड़ी है, लेकिन फिर भी इसको वो कैसे न कैसे करके पीछे छोड़ेंगे और वो आगे बढ़ते हुए दिखाई देंगे। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर थियरी की तरफ से देखने को मिलता है।
जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है लोगन पॉल को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि लोगन पॉल जो कि अपने रिसेंट के इंटरव्यू के अंदर कहते हुए दिखाई देते हैं Roman Reigns को लेकर और उनके क्राउन ज्वेल के मैच को लेकर, जहां पर उनका ये कहना था कि जो Roman Reigns है वो काफ़ी ज़्यादा टफ कंपेटिटर हैं और वो काफ़ी ज़्यादा टफ हैं। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है लोगन पॉल की तरफ से, यानी कि लोगन पॉल उनके स्किल्स को लेकर और Roman Reigns के बारे में तारीफ करते हुए दिखाई देते हैं और कहते हैं कि वो काफ़ी ज़्यादा टफ सुपरस्टार है। तो ये कुछ हमें यहाँ पर लोगन पॉल की तरफ से सुनने को मिल रहा है, एक ऐसे बॉक्सर की तरफ से सुनने को देखने को मिल रहा है जिसने काफ़ी अच्छे खासे बॉक्सर से लड़ रखा है। तो ऐसे में पता नहीं वो कौन सा यूएफसी का पता नहीं कमेंटेटर था जो कि हमें WWE के मंडे नाइट रॉ के अंदर देखने को मिलते थे, जिमी स्मिथ। वो कहते थे कि भाई Roman Reigns रियल लाइफ में लड़ ही नहीं पाएगा। एग्जाम्पल देख लो भाई, लोगन पॉल खुद तारीफ कर रहा है, तो भाई क्या ही कह सकते हैं। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि BRAY WYATT को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि BRAY WYATT को लेकर रिपोर्ट्स हमें यहाँ पर ये देखने को मिल रही है कि WWE जो कि हमें जितने भी कैरेक्टर्स को लेकर यहाँ पर टीज करते हुए दिखाई दे रही है, अलेक्सा ब्लिस को लेकर, अंकल हाउडी को लेकर और BRAY WYATT को लेकर, तो WWE यहाँ पर BRAY WYATT के लिए Survivor Series के अंदर काफी बड़े प्लान्स बनाने वाली है। और जहां पे हमें पास्ट में अपडेट भी देखने को मिली थी कि मे बी वो हमें रसल भी करते हुए दिखाई दे सकते हैं Survivor Series के अंदर। तो यहाँ पर Wrestling के भी प्लान्स हैं और हो सकता है कि BRAY WYATT को लेकर हमें काफ़ी बड़ा सरप्राइज देखने को मिल जाए, जो कि Survivor Series के अंदर क्राउन ज्वेल के अंदर तो हमें एक प्रोमो देखने को मिला था, लेकिन WWE Survivor Series के लिए काफ़ी बड़े प्लान्स बना रही है BRAY WYATT को लेकर। और हो सकता है कि WWE यहाँ पर हमें BRAY WYATT को लेकर काफ़ी कुछ करते हुए दिखाई दे जाए, जहाँ पे वो मे भी हमें जो कि रसल भी करते हुए दिखाई दे सकते हैं रिंग के अंदर। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो काफ़ी बढ़िया रहेगा, क्योंकि बहुत से ऐसे फैंस हैं जो कि देखना चाहते हैं BRAY WYATT को रिंग के अंदर, और ये बहुत ही जल्दी हो जाए तो काफ़ी बढ़िया रहेगा, क्योंकि हमने बहुत सारे टीज देख रखे हैं और बहुत सारे क्यूआर कोड स्कैन कर लिए और कैरेक्टर को लेकर बिल्डअप भी देख लिए। तो अब फाइनली हमें जो कि रसल करते हुए देखने को मिलने चाहिए BRAY WYATT. तो ऐसे में यहाँ पर हमें WWE Survivor Series के लिए उनके लिए काफ़ी बड़े प्लान्स बनाने वाली है। तो ये कुछ हमें यहाँ पर अर्लियर रिपोर्ट्स देखने को मिली है और पास्ट में भी अपडेट यही देखने को मिली थी कि हमें रसल करते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो रसल करने के साथ साथ हमें हो सकता है कि WWE और भी काफ़ी बड़े प्लान्स बनाते हुए दिखाई दे सकती है BRAY WYATT को लेकर Survivor Series के अंदर। तो देखते हैं वैसे हमें क्या कुछ देखने को मिलता है BRAY WYATT की तरफ से और WWE की तरफ से। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि मल्टीपल रिटर्न्स को लेकर। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि हमें WWE की तरफ से काफी बड़े और मल्टीपल रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं, करंट सुपरस्टार्स के नहीं, करंट सुपरस्टार तो हमें देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, लेकिन हमें लेजेंड्स भी रिटर्न करते हुए दिखाई दे सकते हैं और ये सारे हमें रिटर्न देखने को मिलेंगे मंडे नाइट रॉ के थर्टीथ एनिवर्सरी को लेकर। तो रिपोर्ट्स हमें यहाँ पर ये देखने को मिल रही है WWE जो कि मंडे नाइट रॉ के थर्टीथ एनिवर्सरी को काफी ह्यूज वे में बुक करने वाली है, यानी कि काफी बड़े वे में बुक करते हुए दिखाई देगी WWE यहाँ पर, जो हमें रॉ का थर्टीथ एनिवर्सरी देखने को मिलेगा, यानी कि हमें WWE यहाँ पर काफी बड़े प्लान्स लाने वाली है और काफी बड़े हमें सुपरस्टार्स और काफी बड़े लेजेंड्स का भी रिटर्न देखने को मिलेगा, जहां पर हो सकता है कि maybe the Undertaker John Cena के ऑलरेडी रूमर है और हो सकता है कि और भी बड़े बड़े सुपरस्टार हमें रिटर्न करते हुए दिखाई दे जाए, जो कि मंडे नाइट रॉ के थर्टीथ एनिवर्सरी को लेकर। तो देखते हैं वैसे हमें यहाँ पर WWE क्या कुछ प्लान करते हुए दिखाई देगी, लेकिन ये रिपोर्ट कंफर्म है WWE यहाँ पर काफ़ी ह्यूज वे में बुक करना चाहती है और WWE जो कि मंडे नाइट रॉ को कुछ पुराना लुक भी देते हुए दिखाई देगी। तो ये कुछ हमें यहाँ पर रिपोर्ट्स देखने को मिल रही है। तो देखते हैं भाई वैसे क्या कुछ देखने को मिलता है मंडे नाइट रॉ के थर्टीथ एनिवर्सरी को और कौन कौन से सुपरस्टार कौन कौन से लेजेंड्स का हमें रिटर्न देखने को मिलेगा, तो आप लोग कमेंट में जरूर बता देना। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है GREATEST ROYAL RUMBLE को लेकर। तो जैसा कि मैंने सुबह वाली अपडेट वीडियो के अंदर बताया था कि WWE जो कि सऊदी अरेबिया के अंदर हमें थ्री शोज करवाते हुए दिखाई दे सकती है, यानी कि तीन शोज हमें देखने को मिल सकते हैं जो कि सऊदी अरेबिया के फिलहाल के टाइम पे हमें क्राउन ज्वेल देखने को मिलता है, एलिमिनेशन चेंबर देखने को मिला था इस साल, लेकिन वो हमें एक बार फिर से सुपर शोडाउन बनते हुए दिखाई दे सकता है और एक और इवेंट वापस आते हुए दिखाई दे सकता है। और मोस्ट प्रोबेबली ये स्पेकुलेशंस हमें देखने को मिल रही है कि WWE जो कि हमें GREATEST ROYAL RUMBLE जो 50 मैन का रॉयल रंबल देखने को मिला था, वो रॉयल रंबल हमें एक बार फिर से वापस आते हुए दिखाई दे सकता है, यानी कि 50 मैन GREATEST ROYAL RUMBLE हमें एक बार रिटर्न करते हुए दिखाई दे सकता है। और इसको लेकर पास्ट में ऐसी भी अपडेट देखने को मिल रही थी कि WWE बैक स्टेज में डिस्कस कर रही है 40 MEN'S Royal RUMBLE को लेकर, तो हो सकता है कि इस आइडिया को अप्लाई करते हुए दिखाई दे जाए GREATEST ROYAL RUMBLE के अंदर। और जो नॉर्मल वाला रॉयल रंबल है वो तो हमें देखने को मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन हमें मई के अंदर हो सकता है या फिर WWE जो कि हमें सऊदी अरेबिया का सेकेंड शो जब भी करवाए या फिर फर्स्ट शो करवाए, वो शो के अंदर हमें हो सकता है कि GREATEST ROYAL RUMBLE के आइडिया को पिच करते हुए दिखाई दे सकती है और उस पेपर भी को एक बार फिर से लाते हुए दिखाई दे सकती है जिसके अंदर हमें 50 MEN'S Royal RUMBLE देखने को मिला था। तो इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है? ये फिलहाल स्पेकुलेशन है, तो देखते हुए वैसे क्या कुछ यह बात हमें सही होते हुए दिखाई देती है या फिर नहीं, तो ये मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। वेल वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लो। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।